महराया रंजीट सिंग्ग thay दी मौत तो बाद खालसा राज दा की होया के मैं अपने आने ही गदी देलाल चुचाके गदारिया की ती आ के मैं कतल हुए एक देन हैजा सी एक देन चऊ सौ गतल हुए सी लहौर दरबार च महराया रंजीत सिंग ने पंजाब ते चारी साल राज कीता ते उना दी मौत तो बाद दस सालाच ही ताँच दे पत्यां मंगोना दा राज खिंड गया सी अकसर एक अलकरी जांदिया के टोगरियां दी गदारी करके खाल सा राज चले आ गया पर जदो तुसी महराया रंजीत सिंग दी मौत तो बाद दस साल देखोंगे ताँच ने लहौर दरबार दे हर मोड ते एक गदार ते एक लालची खड़ा होया मिलूगा हुन शुरू कर दे हैं ओ दस सालाँ दा दर्दनाग सफर के में खत्म हो गया सी खाल सा राज महराया रंजीत सिंग दी मौत तो बाद उनना दे सब तो बड़े पुतर खड़क सिंग नो गदी ते बठाया गया क्योंकि महराया रंजीत सिंग अपने जयोंदे जी ही उनना अपना वारस ऐलान गय सी महराजा खड़क सिंग जो दों गदी ते बैठ देने महराजा रंजीत सिंग दे सब तो बड़े पुतर उननों थोड़े टैंची है एहसास हो जानदा के डोगरियां दी इंटरफेरेंस बहुत जादा वदरी है मेरे राज ते छेट सिंग बाजबा तो डोगरियां पावरा बिलकुल कटा देना है ऐ तिन परा दरबार चोले से बहुत पावरफुल सी ते आनस in डोगरा गुलाब सेंग डोगरा सेचेट सिंग डोगरा तिननों परा है कठे होके कमरुणॉन्हाल सिंगानौन लेके आजवान गबरू जिने कल नूँ पंजाब दा महराजा बनना है तडोगरे परा कमर नौनहाल सिंग नूँ ते कुछ सरदारा नू नाल लेके फिर एक रात नू महराजा खड़क सिंग दे महल ते हमला कर देने ते चेट सिंग वाजवादा कतल कर देने महराजा खड़क संग नो बंदी बना लेया जान दा ते पूरे राजदी जम्मेवरी दे दिती जान दिया होना दे पुत्त कमर नौनेहाल संग नो कमर नौनेहाल संग नो महराजा एलान दिता जान दा है पर कमर नौनहाल सिंग भी कहने थोड़े टैम ची ही समझ गए के डोग्रेयाने मेनू राज नहीं करन देना क्योंके डोग्रे बहुत जादा इंट्रफेर कर दे सी महराया रजीत सिंग ने अपने राज बिले इनना बहुत बड़े बड़े ओदे देते हुए सी ओ समय भी उननी साल दा महराजा पिजाब दा तीजा महराजा उन्हें फिर कई स्ट्रिक्ट एक्शन ले इनना दे खिलाफ आप दे बंदे फिर इनना दे बराबर लहार दरबार्च लगाते हुन महराजा कमर नौनहाल सिंग भी इनना या खंच चुबन लग गे लेके अंदे भी एद महराजा खडख सिंग नो स्लो पोईजन दे के त्यान सिंग डोग रहोना निं मरवाया सी क्राझा है महराजा कमर नौनहाल ने वाले खंच लहीत होई त्चिक्राप Ney हाले स्ट्रिक्ट कतल करते था एक बड़ा शाही दरवाजे बाचच च्ज घा महराजा कमर नौनहाल नि अपने दो महराजे खोए प्योदी चिखा हजे ठंडी भी नी सी होई के पंजाब दा ओ चड़दा सूरज ओ सूजवान नौजवान कमर नौनेहाल सिंग भी पंजाब नू अलविदार गया महराजा कमर नौनेहाल सिंग दी मौत तो बाद कीनू महराजा अपना ये गदी ते कौन बैठ हुगा ऐथे दोधा विदार सी एक सी कमर नौनेहाल सिंग दी माता ते महराजा खड़क सिंग दी बिदवा राणी चांदकौर दूसरा महराजा रंजीत सिंग दे छोटे पुत्तर शेर सिंग जो बटाले रेंदे सी शेर सिंग महराजा रंजीत सिंग ते राणी महताब कौर दे मुंडे सी राणी महताब कौर जिस दे पिता नौ महराजा रंजीत सिंग ते पिता ने मारया सी इस करके राणी महताब कौर दी कदे बणी नी जादा महराजा रंजीत सिंग ना व्या तो थोड़े टैम बाद ही हो अब दे पेक्के चले गए सी ते अन सिंग डोगरे ने इथे केंदे ने के चिठी लेह के महराजा शेर सिंग नू बटाले तो सद्धिया के आजो अब दी गद्धी ते बैठो ते जड़े संदावालिये सी ओ स्पोर्ट कर दे सी राणी चांदकौर दी कमर्नावनेहाल सिंग दी माता दी और संदावालिये कौन सिगे संदावालिये महराजा रंजीत सिंग दे रिष्तिदार सिगे तन्हें से ह्ऺेड़े परवावशाली सिघे लैना संग सन्द वालिया अतर संद वालिया अजीत संद वालिया उन इथेना ने कोशिष की ती दोनों जड़े ग्रोप सिघे कि इन्हादी आप सी सहमती करके कुई हल कर लिए महराणी चंदकौर ने शेर सिंग नू महराजा मननतों मना करता क्योंके ओम अन्दी जी के शेर सिंग जो राणी महताब कौर ते महराजा रंजीत सिंग दा मुंडा है जिनना दी आपस्ट कदे नी बणी के शेर सिंग महराजी दा पुतरी नी हैगा वो केंदी सी के एहे आपस सिता कठे रहे नहीं कदे के राणी महताब को और ने दखान लई ही किसे होर दा पुत आप दी कोदी पालेया ता जदो हो शेर सिंग नू महराजा रंजीत सिंग दा खून ही नी मान दे सी ता हो महराजा कितों मान लें दे अच्थों होन बड़ी डिफिकल्ट सिच्वेशन बढगी अच्थे तीजा दावेदार एक हो रहा गया जो हजे एद दुनिया आया भी नी सी क्योंके कमवर नौन हाल सेंग जीना दी मौत हो चुकी सी उनना दी पतनी बीबी नान की ओ गरब वती सी एक विचार ये भी चलिया के बीबी नान की दा जे पत्त होया ता ओ गदी ते बैठ हुगा एथे फिर फैसला होया के शेर संग नूं हजे राजा नहीं बणाया जाओ शेर संग वापस जाओ ते उनने टाइम चंद कॉर नूं गदी ते बठाया जाओ जे कमर नौन हाल पतनी बीबी नान की ने पुत्तर नूं जनम दता था उनूं जम देनूं ही पंजावदा महराजा बनाया जाओ चंद कॉर नूं फिर बना अधता गया पंजावदी पहली महला शाषक अईथे होन फिर चंद कॉर नूं जडे सपोर्ट करना ले संधा वाडिया सी उनना दी बात गहीं। त्यासंग डोगे नूं फेरो अखानखहान लगगे त्यान सेंग डोग रहागे एक तिन जनाना मेलावल जा रहे सी तह संदा वड्या ने आके उनना रोक ले अभी किदर जप्र मुझे यह जा लगे बापस क्योंकि त्यासंग डोग रहोनी अनूं कल्यानूं इमाहराजा-र नजीट सिंग ने के तुसी जनानला मैलना चि जा सक्ते हो सचोचिती भड़ी दिती हो इसी किसे भी हुर मर्दनू आख नहीं सी दिता हमा का जनानला सिंग उन्हीन जů ना कौना बीडि़िए नानकी जो कमर ना नहाल सिंग दी पतनी सी शाम सेंग डारी वाला थी कुड़ी महराजा रजीत सिंग दी पोत नू जीने बच्चेनू जनम muk autism से पोत्त हुँन्दा थां उन्य बनपना उन्झाव दा महराजा es bonus मयहराजा ने बई Cuando नान की दी कोखच ही उस बच्चे नूँ खतम करवा देता देखो गदी दे लाल्च अग्गे भी देखे ओ फिर एक करमा दाए नूँ की फल मिल दाए कि मैं एक कुते दी मौत मर देने बच्चे नू माँ दे पेच खतम क्रांतों बाद कें देने के त्यान संग डोग रे ने फिर शेर सेंग दे कन परे के बोल दे हमला लहौर के ले ते शेर सेंग अवदी फाज लेके फाज थोड़ी सी होदे को पर जड़ी लहौर दरबार दी खालसा फाज सी गी उ महराणी चंद कॉर नू बढ़ा पसंद नी सी कर दी क्योंके और्थ होण करके उह जादा बार नि फाज सी खालसा फाज सी से फाज सी उ जाके शेर संग ना रालगी उन शेर सेंग जो बार खड़ा सी उधे कोड़ होगी 25,000 फाज तेराणी चंद को और कोड़ बचगी सरफ 5000 फाज और ताली कंटे फिर एक कमासान यद चल लेया कंदने के लहौर के लेया कंदा च तोपा नाल बड़े बड़े मोगरे कर देते गए एक बड़ा खूनी जंग होया महराजा शेर संग ने फिर थे एक ऐलान कीता के जड़ा हुन भी साड़े वल आजू साड़े नाल राजू चंद को और नू छड़के उनू बक्ष दता जा अजड़ा हुन भी नाया फिर हो आव दा आप देख ले उदेनल की करांगे सी बड़े लोग रानी चंद को और दा साथ चड़ के शेर संग बल आगे पर संदा वाल ये सरदार थे गलाव संग डोगरा नहीं आये रानी चंद को और दे हाथ बस होन को छे रहा नी उनू बड उनने पंदे पे जे भी तु हार मान ला ता रानी चंद को और ने कें दे फिर हार मान ली ते रानी चंद को और पंजाब तेसरफ दो मिने राज करनतों बाद उन्हों एक काग़ज दे गए कि लिख के गदी ते हून मेरा कोई दावा नी है बड़े पर एमान नाल चंद को और ने फिर उक आग जानते साइन कर देते हजे शेर सेंग नू राजा अपना होना ही सी के उस तो पहला ही उसे ही रात गुलाब सेंग डोगरे ने लहौर दा खजाना गड़ेयां चे परके जम्मू वलनू रवाना हो गया केंदेने के सोने हीरया ना लदे होए बारां गड़े लेके रात गुलाब सेंग डोगरा लहौर तो जम्मू निकल गया होने एक खाली खजाने दा मालक बना अधरता गया शेर सेंग शेर सेंग बना अधरता गया पंजाब दा अगला महराजा शेर सेंग होन कहे जा सी ये दे बारे भी सुनु दास दने हैं शेर सेंग बड़ा शुकीन बंदा सी अंग्रेजजानू भी है चंगा लगदा सी क्योंके इनू कोई बाली चड़ी उत्री दी है नी सी बट तौर काट के पूरी रहनदा सी या पूरा सज़ात जा सोने हीरे दे गैने अना लद्या होया केंदेने के लहौर दरवार्च की हो रहा है उस तो जादा नौलेज शेर सेंग नू पैरेश्च मन रहे परफ्यूमा दी हुंदी सी ये पहला सेक्सी जी ने दाड़ी बनने शुरू किती अपनी दाड़ी केंदेने अधना दो पागंच कर लेंदा सी फिर अनो मोड के अधना बन लेंदा सी मुझ्छा पूरी या खड़िया रख दा जी अंग्रेज जानू कोई डर नी सी या दा क्योंके अंग्रेज जानू डर सी महान योदे शेर पंजाब महराजा रंजीत संग सर्दार हरी संग नलवा पंजाब दी शान शाम संग अटारी वाला वर गया दा ओकमर नौन हाल संग जड़ा हजे नौजवान सिक नौजवान सी जड़ा तेरा साल दी उमर्च जीने पहली जंग लड़ी ते पर जवानी ची जड़ा पिशावर दा गवर्नर बन गया सी एहे जे लोग कहां तो डर सीगा अंग्रेज जानू एक शेर संग तो तक कोई डरी नी सीगा तक खाली खजानने दा महराजा बन गया शेर संग कि ले गया गुलाव संग डोगरा सारा आम खजानना लोटे की कई तिहासकारे भी चवलने के चंद को आर दे कैंगда ही गुलाव संग डोगरे ने लहौर दरबारदा खजाना खाली कीता के एक बार में हमाल लेने नी है तू खजाना खाली करते बाद्छों अपड़े देखांगे फिर राणी चंद को और भी केंदे इते फिर शेर सेंग नल व्या कर ली भी राजी होगी तो तक लिखिया गया है कि तेनु महराजा भी मन्या चलते रेना व्या भी मैं कर लेनी है क्योंके पहला एक प्रपोजल रख्या सी डोग रहने के छिल थोड़ा दोना था व्या कर वादेने पर राणी चंद को और नू केंदे है उधे मैलाची ही पंज दस्यां वहलों कतल करवा देता गया इदे यदे लजाम एथे हासकार शेर सेंग भी लूदेने ते आनसेंग डोग रहे थे भी लूदेने उन दी अपनी अपनी रहाया भी क्यों इन्हा ने हमारया तेनी और न दे नक कन ते जीव बढ़ के उननू पजा दता गया लहौर तो के कुछ बोल ना दे उन तुसी सोच के देखो अपा खाल सा राज कहनी है ना के चले आ गया महराजा रंजीस सेंग तो दास साल बादी आ कुछ होया जी आ कार न सी ये जड़ाच जदू अहीं बैठ जान लोग गदी दा लालच इन्ना बध जे फिर कि में ओ राज बच सकता जी ए राज कोई रूंगेच नी सी मिलया आ ये राज मिलया सी हो ठार्मी सदी दे महान सिखा ने अब धाखून वहाया सी उनन दिया शहात्ता दी बदाआल अले ए राज मिलया सी हौन बापस हो ने है वो दरद कर चलोने ने बगावती हो गी हैं सेख फौजा फिर एक मीटिंग बलाई गी महराया शेर सेंग ने केंदे ने ओव मीटिंग च दरबार दे मुंची दरबार दे बड़े बड़े अधे दार एक दुझे ते ही अलजाम लाँ लागे दूशा लाँ लागे कि तूँ खा गया नह मैं नहीं कुछ कर सकता मेरे हाथ कड़े ने जो हुंदा तुसी आप ही कर लो नौ महीं ने तो सोच जिनना दे कर्च एक रपईया नहीं गया फिर की कर दे ओ सेख फौजा ने कहने ने फिर पंजाब दियां दकाना लुटियां बड़े मुंशी मारे बड़े वपारियां दे ते सदक अमदाय आप ही करी जा रहे और आम नाल दूर बेठे स्वाद ले रहे सी ते शेर सेंग नो कोई चड़ी उत्री दी है नहीं सी उसे ही तरीके नाल शेर सेंग त्यार हुंदा सी शाही पशाकां पाके महंगे महंगे गैने पाके मुझ छानू वाट दे के हाथी कोड यहां ते बैके मेलना चुका हुंदा जी इस समय ते कहने नहीं फिर पंजाब दे लोग का अंदा शाही परवार तो यकीन उठ गया तो एक चीज़ सोचो के इस समय अंग्रेज्जा ने फिर हमला क्यों नहीं कीता जो पंजाब बिलकुल इंबैलेंस हो गया सी बहुत मारी ह सी खालसा फॉज्जांदा क्योंके खालसा फॉज्जांचे हजे भी बड़े तकड़े तकड़े महान जो दे जर्नेल हाजर सी अंग्रेज छेती-छेती हत नी पा सकदे सी लहौर दरबार नू खालसा राज दे तख्त नू उनन्हाने फिर एक चाल खेड़ी महराजा शेर से नू होर चेप सी गी अंग्रेज जानी उननने एक चाल खेड़ी हो केंदे के संदा वालिये जड़े कदे महराणी चंद को और दी स्पोर्ट कर दे सी जड़े पाजगे सी पंचाब शाड़े के महराजा शेर सेंग होन मारू सानू सड़े तो बदला लओ अंग्रेज केंदे सब कुछ पला के संदा वालिया नू गाल न लागें भी आज तो आपा परा तुझी मेरे नाल राचला उन्च मदद करो संदा वालिया फेर ताकत चागेल हो अर दर बार च महराजा शेर सेंग कोष्टियां देखना बड़ा शांग सी आप भी हो सेथ पक्खों बड़ा तकड़ा सी एक दिन प्रेड तों बाद एक बागच बैठ के महराजा शेर सेंग कोष्टी देख रहा सी ते अजीत सेंग संदा वालियां आउंदा है महराजा शेर सेंग नुँ कहनदा है कि एक कलकत्ते दी बनी हुई राफल है ते अंगरेज्जा ने बनाई या बड़ा चेक करेओ जेथ होनु पसांदा ही फिर अपनी सेख फॉज्जा वास थे बंदूग का तियार करवाला आंगे महराजा शेर सेंग ने अपना हाथ करपान ते रख्या हुंदा अपनी ते महराजा शेर सेंग जो करपान तो हथ चक के दोनों हथ अग्ये करदे ने बन्दूग फड़न ली ता अजीत सेंग संदा वालिया कोड़ा दा बड़न दा है गोली सिद्धी बाज दिया महराजा शेर सेंग दे डिगगन तो पहला महराया शेर सेंग ने शाब्द बोले आकी दगाए केंदा केंदा महराया शेर सेंग जमीद डिग गया तड़ फरेया सी होजे मर्या नी जी अजीत सेंग संदा वालिया ने अपनी तलवार नू हत पाया म्यां चों कड़ी थे मराया शेर सेंग दा सयरतार तोलाग कर देता हफ़डा दफडी माच गई हो थे ऐसे ही हफडा दफडी च लैना सेंग संदावालिया चाड़ियां दे पिछो निकले आते मराया शेर सेंग दा बारा साल दा पुत्तर कुमर परताप सेंग जड़ा के बड़ा सोना सी बड़ियां मोटियां मोटियां उदियां अखां सी ते बड़ा सुलजय होया सी के अंदे छोटी उमर ची वो जवाक सी होनो डरके वो बाग दे के सहे बूटे दे उले लोक गया द्रख्त दे उले लोक गया उत्थो लैना सेंग में जीठी है ने उन पिंट नी लाया तलवार नाड उस बच्चे दी गर्दन तर तो लग कर देती एक बार फेर पंजाब दे महाराजे ते उदे पुत दा कतल होया एक कतल प्यों पुत दा पहला भी होया सी देखो खालसाराज दी वो मारी किसमत अपके देने ना के खालसाराज डुबया देखो लहौर दे किले ने लहौर दरबार ने ओ खालसाराज ने किनने कतल होंदे देखे जे सब कतल ना होंदे ता कुमर परताप सिंग होना ने अगए जाके पंजाब दे महाराजे बनना सी जे मैं होना पां महाराजा रंजीत सिंग वरे पढ़ देयां कि मैं यॉरप तक महाराज रजीत सेंग दिया चड़ा यहां हो दियां सी ताए कवर नौन हाल सेंग वर गे कवर परताप सेंग वर गे तब बड़े सूजवान सी कि इनने कित्वों तक ले जाना सी खाल सा राज नो कई इतहासकारे लिख देने के जड़ा कवर नौन हाल सेंग सी वो इनना सूजवान सी इना दमागी सी कि जड़ियां सरहद्दा पंजावदियां महराजा रजीत सेंग ने अटक लदाख ते अफगानिस्तान तक पहुंचाईयां सी कवर नौन हाल सेंग जे राज करदा रहें ता पंजावदियां सरहद्दा नो ने एरान एराक तक ले जाना सी एड़ा कावल ते गदार सपोल ये ते लाल ची बैठे सी बार लगोई आगे के मेराज नो खतम कर दूगा अपने टंग दे हूँचाई थे महराजा शेर सेंग ते उदे पुत्तर परताप सेंग दे सेर नेजियां ते टंग के संदा वाली ये लहौर किलिच एंटर होई राच मिल गया उन वही फ्यूज ओडगे सी उन्हों थे की बोलदा हो पच्ची या वदे बाडिगार्ड नाल लेके नाल तुरपया के लिए जह जे एंटर होणी लगे सी मारे अन्सेंग डोगरा उत्ते ही मारता नाल मारते होदे पच्ची बाडिगार्ड ए देन सी जड़ा एक खूनी देन स लहार दरबार दे अंदर ही उस देन सौ गतल होए सी एक कोई देन ची ते अन्सेंग डोगरा होने बड़ी बड़ी पावर सी खाल सा राजियां जणाच बैठा होया सी उदे मारतो बाड एक बार पूरा लहार दरबार हे लगया सी संदा वाली है फिर पंच साल दे दलीप से एक पंचाब दा महराजाय लांद दे अपे अन्सेंग डोगरे दी मौत दि खबर सण के होग दि कर वडि से उनली तियार हो गई है अन्सेंग डोगरे दा मुंडा हीरा सेंग डोगरा अब दी मां को लाँदा है ते कहिंदा है कि तू सती नहीं होना जी जिन्यनाच चेर दोगरा दे आव दे ता हथ बस कोई है नहीं सिए थे जादा एच्थे फिर उखाल सा फौज को जानदा है ते उथे रोन लग जानदा जाके कहना के संदा वाल लग गदार ने ने महराजा रञजीत सेंग दे वनशनों मारे आए टे त्यां सेंग डोगरा जो एना ताक्त वर बंदा सील हो और दरबार दा उनों मारे आए इच्थे केंदे खालसा फौज चाहे पहला बगावती होगी सी पर महराजा रंजीत सेंग ते उनने परवार दी बहुत एज़ित कर दी सी खालसा फौज जो तो ते आंसेंग डोग रे दे पुत्तर हीरा सेंग डोग रे ने एद एमोशनल गलना बोलीया पावोक हो के घुर्सेच आके खालसा फौजा ने पिला के अरलया जी थे अंदर संधा वालिया सी गए उसे ही देन संधा वालिया नू लब लब के कतल की ता लेना संग जढ़ पोरेच लोग्रा वेठाजेवं नो कतल करता गया, जीत संग नो कतल करता गया, अतर संग पजण च काम आब हो गया, अतर संग संदा वलिया जाकि अगरेज जाकोल, फेर लोग गया जाकि उना इशारन लेली उने थे त्या अनसेंग डोग्रा जणा खाल सा राजदियां जणाच बैठा होया सी जिदी महराजा रंजीत सेंग दे राज बेले भी बहुत पावर हुंदी सी उस तो बाद भी रही हुँज दो ओही मर गया ता हुण हीरा सेंग डोग्रा सी अगली ताकत क्योंके हीरा सेंग डोग्रा नूँ भी महराजा रंजीत सेंग बहुत प्यार कर दे सी फरजन दे खास दा दर्जा देता होया सी उनने हीरा सेंग डोग्रा नूँ केंदे ने क्यावदे पुत्ता जिनना प्यार कर दे सी हीरा सेंग डोग्रा नू त्यान सेंग दोगड़े बंडेन। तु महराजा रजीन सेंग नूँर उच चुनद तु महराजा बना चुंदध पर क्योंकि वो शाहिप नहीं सी इसकरके वुण हे नहीं बना सकते। उननों भी पता सी हे, हीरा सेंग डोगरे नों भी पता सी के महराजा महराजा नहीं बन सकदा एच थे फिर हीरा सेंग डोगरा पन साल दे महराजे दलीप सेंग दा परदानमंत्री बन जन दा है इनने कतलां तो बाद लहौर दरबार दी फिर सारी पावर डोगरियां दे हाथ केंदे ने के महराजा रंजीत सिंग दे दो पत होर सी कश्मीरा सिंग ते पिशौरा सिंग उनने फिर एतराज जताया के अकल दे जवाग नो तुसी महराजा बनाता के असी वड़े यां और गदी दी कश्म कश उमी चल दी रही जड़ी पिछे ने कतल होए एंडियां चलना चलना दरबार दीयां कंदा खून नल पर देतीयां गईयां तो पानाल उड़ा देतीयां गईयां मोटीयां मोटीयां दबारां मैं दबलू तो कहने ने के गुलाव सेंग डोगरा फर फॉज लेके जानदा है कसमीरा सेंग ते पिशारा सेंग कोल केंदे ने के वो फिर शाल कोट चाटे के उथो निकल जान देने फॉज जानू देखके तो फिर जान्देने हो एक तार्मिक सक्षियत पाईवीर सेंग नरंगाबाद जिनना देरा हुंदा सी पंजाब जो डेरे थे नाल नाल एक बड़ा ट्रेनिंग सेंटर भी सी गा तलवार बाजी बंदूख चलोना इतों तक के तोप चलोनी भी स्खाई जान दी सी ओडेरे थे तोप मां रखियां भी हो यहां सी ओना ने जिनने भी कोई सेख सक्षीता हुंदियां सी जिनना ने शर्न लेनी हुंदी सी ओ फिर उथे या के लेंदियां सी कश्मीरा सेंग ते पशारा सिंग ने पाइवीर सिंग नरंगावाद वाले उनना कोल फिर शर्न लेली हुंदी डेरे ची क्योंकि महराजा रंजीत सिंग भी आवदे समेच इनना बड़ा अध्रमान कर दे सी गे एक परवाब सी का इनना पंजाब सी हुन ओ डेरे वाल कौन देखे पर कहने ने क हीरा सिंग डोगरा ओ पावर चाके एनना हंकार गया कि उन्हें सेख फॉज्जा नू फेर पढ़का उना शिरू कर देता जड़े नहीं मनने फिर उनना नू लाल्च दिता कि एकर प्या सोड़ी तनखा बदा दिती जाओ डेरे रे हमला करो जाके गुमराह हो यां सेख फॉ पाइवीर सेंग ना रंगाबाद भी फिर पूरे हो गयो थे कश्मीरा सेंग दी भी मौत होगी ते पिशारा सेंग उथो फिर अब दी जान बचांगे निकल गे महराया रंजी सेंग दे दूजे पुतर फॉज जाने हीरा सेंग दे मंगर लाग के डेरे ते हमला करता देता पर इदे नाल लोक कांच फॉज दी इमेज बहुत डाउन होगी पंजाब दी जड़ी शाही फॉज नू लोग सलामा कर दे सी उनू मेने मार लागे लोग जदू हे शाही फॉज जी जान दे गलियां वेच दी ता लोग एनना नू केंदे आगे गुरु मार ता इनना नू फसोस हन लगया फॉज नू वेआर कीता था जलता ए फिर केंदे भी हीरा सेंग ने गुमरा कीता है ये आपन आप दे लाल चाы ली आपन वर्ती जांदे ने फिर गुसे चाही फॉज ने हीरा सेंग ते हमला कर देता हीरा सेंग नू भी होन पता लगेगा है सी के होन्य जा संग नूं थे पंढ़ेत जिलानों फिर मारताBr। तो, Hira Singh Grogra दे मरंतो बाद जड़ी सारी ताकत सियों आागी महराणी जिन्दकॉर देहत् महराया द लीप सिंग दी माहराणी जिन्दकॉर् महराया रंजीत सिंग दी सब तो छोटी महराणी महराया रंजीत सिंग दा सब तो आखरी जड़ा व्या होया सी ओं महराणी जंद कौर नल होया सी 55 साल दी उमर सी महराया रंजीत सिंग दी ते सिर्फ 16-17 साल दी उमर सी महराणी जंद कौर दी उस समय पर दानमंत्री लगा दे ता अपने प्राँ जवाहर सेंग नो जवाहर सेंग फिर इना सब नालों काला निकल लिया पिशोरा सेंग जड़ा ओ डेरेचों बच के निकल गया सी जोहर सेंग ने फौज पेज के पिशोरा सेंग दा सिरवड के अठक दर्याज सिड़ दता उन्हों कतल करवाज था उन्हों जड़ी खालसा फौज सी उन्हों महराजा रंजीत सेंग ते उदे परवार नों बहुत प्यार कर दी सी उन्हों कोई भी नक्सान पंचाओं दा सी ता खालसा फौज फिर आप बदला लेंदी सी क्योंके खालसा फौज दी ताकत महराजा शेर सेंग दे समय ते बहुत बद गई सी पंचेती सिस्टम और ने एक लागू कर लिया सी वो आप फैसले लें लग गे सी क्योंके लहौर दरबारतां ना समया चे पूरा बिखर चुक्या सी ता खालसा फौज फैसले आप ले लेंदी सी ता इथे फिर खालसा फौज ने महराणी जेंद को और दे प्राज जवाहर सेंग नू सजा देती महराया रंजीत सेंग दे पुत नू कतल कर दी बिच चराहे दे जवाहर सेंग नू खालसा फौज ने मौदी सजा सना देती महराणी जेंद को और नू ऐ चीज दा बड़ा अफसोस होया पर एक चीज देखो किना तकड़ा ते किना बड़ा परवार सी महराजा रंजीत सेंग दा किना तकड़ा सी लहौर तरबार महराजा ते उधी एक नौजवान मां महराणी जेंद को और बड़े बड़े आउदेयां दा लाल्च करने वाले किनियां ही खूनी खेटना तो बाद सारे खतम हो गए कोई नहीं बचे या जवाँ विरान हो गया है थे लहौर दरबार उन अगरेज़ा कोड़ मौका सी फिर अगरेज़ा ने किमें लहौर दरबार नू अपने कबजेच लिया कि में सिखां ते गरेज़ जानी जंग होई कि में इहे खाली होई, खोखले होई राजच, होर नमे गदार पैदा होई लाल सिंग वर गे, तेज सिंग वर गे कि में उन्हाने फिर गदारियां करके गरेज़ जाना मिलके सिक्का नूँ जितियां जितायां जंगां हराया जञाल भी आख़ा के सब्सक्राइए वीडियो दे थले तुसे super chat भी पेस सकते हो साड़े YouTube चैनल जाके membership भी जोईन कर सकते हो ते चैनल नूँ भी जोईन कर सकते हो ते पंजाब से हाँ दा एक होर नमा चैनल पंजाब से किसे जिस बड़ी जल्दी तो हनूं इतहास दे किसे कहानिया सुनाया करांगे ओभी तुसी यूट्यूब ते जाके सब्सक्राइब कर सकते हो ता जो उधिया वीडियो भी तो अडेकोल से दिया पहुंच जान केड़े पिंड शैर्च पैट के तुसे साथी वीडियो देख रहे हो इससा नो जरूर दास दिया करो एतिहास दास दिया कोई भी गलती हो गई हो वे ता ले यसी माफी मांग देयां वाइगरुजी का खालसा वाइगरुजी की फते हुआ है